Hello दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। आज हम पढ़ने वाले हैं जीके के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एंड आपको बता दें हमारा टारगेट रहने वाला है नवंबर की फर्स्ट वीक। जी हाँ दोस्तों, अब से डेली क्लास आया करेगी आप सभी के लिए जीके की। अब जीके की टेंशन लेना छोड़ दो, बाकी हम सब देख लेंगे। बस जो हम पढ़ाएं आप सभी मन ला के पढ़ो और नोट्स बनाओ, जितना हो सके आप सभी नोट्स बनाओ। एग्जाम में ज़्यादा देर नहीं बचे हैं दोस्तों। और ये वीडियो नंबर फर्स्ट है, प्लीज़ आप सभी कृपा करके इस वीडियो शेयर कर देना। एग्जाम में इस बार आग लगा देनी है, इस बार होगा एग्जाम पार। तो वीडियो में स्टार्ट करते हैं, उससे पहले हम अपना इंट्रो दे दें। मैं दोस्तों, मेरा नाम राम है, आप देख रहे हैं Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। मौर्य काल में शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और, और वाई ग्रुप एग्जाम में आप सभी के में बहुत बार आया है। कौन सा दोस्तों? वो है तक्षशिला। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मौर्य काल में शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तक्षशिला। तो याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। किस मुगल ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद यानी कि देवगिरी परिवर्तन किया था, यानी कि स्थानांतरित किया था? कौन था दोस्तों वो? वो था दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक। इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक दोस्तों, जिसने दिल्ली से दौलताबाद दोस्तों अपनी राजधानी परिवर्तन किया था, स्थानांतरित की थी। दोस्तों याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। प्रतिहार राजवंश का महानतम राजा कौन था? वो था मिहिर भोज दोस्तों। प्रतिहार राजवंश का महानतम राजा था मिहिर भोज। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। किस वर्ष बंगाल में नील विद्रोह हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कब हुआ था? 1859 में दोस्तों नील विद्रोह हुआ था बंगाल में। याद कर लेना, ये बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में आ सकता है, तो प्लीज आप सभी इन क्वेश्चनों को याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। कुतुबुद्दीन ऐबक को किस नाम से भी जाना जाता है? यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक को और किस नाम से जाना जाता है? वो जाना जाता है दोस्तों लाख बख्श के नाम से जाना जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। या सिंपल सी बात दोस्तों, जो दान करे वो कुतुबुद्दीन ऐबक, यानी कि आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप आराम से कर दोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? वो था दोस्तों धनानंद। याद कर लेना इस क्वेश्चन को, आ सकता है आपके एग्जाम में। धनानंद दोस्तों राजा सिकंदर के समकालीन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नंद वंश का संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वो था महापद नंद। नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद नंद। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। दोस्तों हम जो आपको क्वेश्चन करा रहे हैं आपके समझ में तो आ रहा है, नीचे कमेंट में आप जरूर बता देना। और आपको डेली वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप सभी इस वीडियो शेयर कर देना, आपके लिए डेली वीडियो आया करेगा, कोई सा ही वीडियो मिस ना करें आप सभी। इस बार दोस्तों हमें एग्जाम पार करना है तो जी जान लगा दो आप सभी, हम आपके साथ हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में परीक्षण के बाद नियुक्त किए गए सैनिकों को क्या कहा जाता था? वो कहा जाता था दोस्तों मुस्तफ। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में परीक्षण के बाद नियुक्त किए गए सैनिकों को क्या कहा जाता था? मुस्तफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
भारतवर्ष नाम सर्वप्रथम किस ग्रंथ में भारतीय भूभाग के लिए मिलता है? वो मिलता है दोस्तों अष्टाध्यायी। भारतवर्ष नाम सर्वप्रथम अष्टाध्यायी ग्रंथ में भारतीय भूभाग के लिए मिलता है। याद कर लेना, ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। बुंदेलखंड में किस राजवंश ने ओरछा को अपनी राजधानी बनाया था? किसने बनाया था दोस्तों? बुंदेला राजवंश ने। बहुत ही जी क्वेश्चन है, आपको इसका उत्तर पता होगा एंड आप सभी इस क्वेश्चन को ट्रिक से याद कर सकते हैं। जैसे कि बुंदेलखंड तो बुंदेला राजवंश, इस तरह से भी आप सभी याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। किस मुगल शासक ने राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के चलाए थे? कौन था दोस्तों? वो था अकबर। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। किस वर्ष हल्दी घाटी का युद्ध हुआ? बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही जी क्वेश्चन है। किन किन भाइयों को इसका उत्तर पता है नीचे कमेंट में जरूर बताना आप सभी। वो हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में दोस्तों, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में। आपको इसका उत्तर पता था तो नीचे कमेंट में जरूर बताना आप सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अकबर ने जजिया नामक कर किस वर्ष बंद करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अकबर ने जजिया नामक कर पंद्रह सौ चौंसठ में बंद कराया था। इस सन को याद कर लेना, आपके एग्जाम में आ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। उत्तर भारत के मंदिरों में शिखर निर्माण का पहला प्रमाण किस मंदिर से मिलता है? वो मिलता है दोस्तों दस अवतार मंदिर में। उत्तर भारत के मंदिरों में सिक्का निर्माण का पहला प्रमाण दस अवतार मंदिर से मिलता है। याद कर लेना, और आप सभी के लिए तो बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता था? वो नहीं करता था दोस्तों जैन धर्म। याद कर लेना, विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास कौन सा धर्म नहीं करता था? जैन धर्म। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। बुद्ध काल में कुरु महाजनपद का राजा कौन था? वो था दोस्तों कौरव्य। बुद्ध काल में कुरु महाजनपद का राजा कौरव्य था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अपने शासक के प्रत्येक चौथे वर्ष प्रयाग में अपना संपूर्ण धन दान करने वाला हिंदू शासक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अति इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। वो था हर्षवर्धन, जिसने अपने शासनकाल के प्रत्येक चौथे वर्ष प्रयाग में अपना संपूर्ण धन दान किया था, वो था दोस्तों हर्षवर्धन। याद कर लेना, इस क्वेश्चन को आ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। किसने भारत में राज्य अपहरण नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ नेप्स नीति की शुरुआत की थी? कौन था दोस्तों वो? वो था डलहौजी, जिसने भारत में राज्य अपहरण नीति की डॉक्ट्रिन ऑफ नेप्स नीति की शुरुआत की थी। तो दोस्तों आज हमने आप सभी को जीके के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करा दिए हैं और आपके लिए डेली वीडियो आएगा, तो कोई सा वीडियो आपसे मिस ना करें और इस वीडियो को शेयर कर देना। और एक ज़रूरी बात दोस्तों, हम टेलीग्राम पर आ गए हैं, यदि आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कराया तो उसका लिंक हमने कमेंट बॉक्स में दे दिया, आप जाकर ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।